दोस्तों अब हमारे सामने बात करने के लिए आ रहें AICP पार्टी के नेता और एड़ोकेट स्री लक्षमन जी मेरे साथियों मैं आपके सामने आज अपना एक नया रुप सामने रखकर बात करना चाहूँगा खास करके इस धर्टी और इस धर्टी से चुड़े इंसानों के बारे में मैं जहां खड़ा हूँ वही मेरी धर्टी है दुनिया में कहीं भी ऐसा प्रवासन नहीं हो रहा हूँ इस धर्टी को हड़पने के लिए और छीनने के लिए जो जूटा कानून मनाय गया वो है प्रवासन कानून जो बार हमने बांद कर रखी है वो सिर्फ धर्टी पर ही नहीं हम इंसानों के दिलों पर भी है आपको याद होगा वो छूटा सा नंजय कोट गाउं जहां तमिलांडू और केरल के लोग आपसे मिल चुल कर रहते थे ऐसे भेद भाओ के बारे में नहीं पता था फिर भी मैनत करके काम करके सालों साल नंजय कोट के लोग जी रहे थे और ऐसे ही तमिल लोगों पर डिवाईपी पार्टी के लोगों ने प्रवासन के नाम पर धबबा लगा दिया है उन्होंने परिमल जी की प्रतीमा को भी तोड़ डाला खर, बच्चे, परिवार और जिंदगी सब कुछ नच्ट कर दिया टीवाईपी पार्टी के लोगों ने इन्हें छोपड़ पट्टी में नदी के किनारे, गंदी सड़क के किनारे ऐसी जग़ फेख दिया जो इंसान के जीरे लाइक नहीं है जाते हुए लोगों को इंसानियत छोड़ कर दमाशे की तरह देखने वाले हैं डीवाईपी पार्टी का प्रेसिडेंट अमर नार इंद्रा एस्टेट और परिमल कॉल्ली को भी हरपने के लिए धुंखार दुंडो का इस्तिमाल किया गया और इन अत्याचारी क्रिमिनल्स को पालने वाला था अमर ना अपने सारे गुनाहों को सबसे छुपाने के लिए अपने मामा विजयानन को एमपी के रूप में वही लेकर आया था और अपने खुद के भाई अप्पु नाम के जहरीले सांप को अमर नाथ ने आने वाले एलेक्शन में विजयानन के बदले डिवाई पार्टी का अध्यक्ष बना गिया नंजई कोटे में डिवाई पी के इस खून खरावे में लोकल लोगों ने बाहर के लोगों के साथ मिलकर हथ्यारों का करवार शुरू किया और खून खरावा किया अब सोच बदलने का वक्त आ गया है छोपर पट्टी के गंदे नालों में रहने वाले अपने तमिल लोगों से मैं लक्षमन वादा करता हूँ कि उन लोगों को इस नंजई कोटे में वापस लाकर उनका हक दिलाऊंगा टी वाई पी के जूटे वादों को AICP पार्टी टक कर देगी बड़े बड़े सवाल और छोटे छोटे दबावों के साथ अमरनाथ के खिलाफ आवाज उठाने की कोशिश करेंगे और आप में आवाज उठाने की हिम्मत है तो मैं एड़ोकेट लक्षमन आपको बता रहा हूँ कि हमारी इस धर्ति के इंसानों को डराने और मारने के लिए आगे ये हर्गिस नहीं होने देगा बंद कर दो ऐसे नहीं चलेगा ये सिर्फ लक्षमन की जितादी नहीं है AICP आज आपको मौका दे रही है ये नंजे कोटे का रमान है नंजे कोटे के लोगों को मेरा नमन धन्यवाद प्रवासन को रोकना होगा तभी हमारी सिंदिगी रोशन होगी प्रवासन को रोकना होगा चाहे नया कानून बनाना पड़े प्रवासन को रोकना होगा तभी हमें अमारा हक मिलेगा प्रवासन को रोको तब वापस रासन भाई करेकल भाई, प्रवासना Samot प्रेयर शुरू हो जाएगी, तुम लोग चलो, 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 चलते हैं, टीचर, मैं निकलती हूँ, बेटी, क्या तुम नहीं जा रही? प्रिया के पिता तो गुजर गय, मेरी पिता तो यसा ही है, अगर आप खुद कुछ नहीं कर पाए, तो मैं यहां क्यों रुकूं? जाए रुर जाए मैं यहां क्यों आपग्या जाए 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 करेख सिकार दिकार है, भिकार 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 ह हो चुका है हम लोगोंने सोचा नहीं था कि ऐसा होगा इस हाथशे को हो देख हमें कुछ न कुछ जल्दी ही कर दिखाना होगा इस मौके का हमें इस्तमाल करना होगा नहीं तो दुबारा ऐसा मौका कभी नहीं मिलेगा मनोहर ठीक से सुन लो इस काम को रात को 11 बजे अंजाम देना होगा तब ही अमरनाथ पार्टी ओफिस से निकलता है वो अपनी पार्टी ओफिस में बैठ कर ही सारा वक्त शराब पीता रहता है अब एक हफ्ता पहले ही घर जाते वक्त उसकी कार एक पेड़ से टकरा गई उपर वाले की क्रिपा से बच तो गया लेकिन उसके पैर में चोट लगी और कार तो चकना चूर हो गई उस दिन तो बच गया लेकिन मनोहर तुम्हारे लिए ये काम आसान हो जाएगा अब ना तो वो भाग पाएगा ना उसके लोग जमा होंगे जब मनोहर उस पर हमला करेगा हे फोटो दे ये लो कब किसको कैसे उठाना है मुझे सिखाने की जरुद नहीं है मनोहर को फोटो देकर बेकार में टेंशन दिया और नहीं तो क्या कोई शेर को उसके चारे के बारे में फोटो देकर बताता है क्या वैसे सूरज विबक्षी पार्टी के लोगों को नाराज नहीं करना चाहिए जीना मुश्किल कर देते हैं चलो गाड़ी निकालो चलो वाटो रास्ता दो यह क्या हुआ किसने किया ये हाल पार्टी के खिलाफ हम लोग दंगा नहीं कर सकते हम तो गरीब लोग हैं किसी तरह गुजारा कर रहे हैं वो दुकाने तोड़कर पैसा लुटके चले गए कौन थे वो आप तो ऐसे पूछ रहें जैसे कि आपको यहां के बारे में कुछ पता ही ना हो आप तो यहां के ऐसा ही है यह इसका है नंजपड़म पॉलिस टेशन के अंदर क्रिमिनल के जो वारदात हुई है वो कुछ इस तरह से हैं सर चौदा मर्डर केस हुए है इंस्पेक्टर तुझे अंदर करने के लिए मेरे यह आदमी मिले थे क्या यहां जिन्दा रहना है तो हमारा साथ देना है पड़ेगा इलेक्शन का वक्त है नहीं तो हमरनाथ सर खुद यहां आते पूरे इलाके में डीवाइपी पार्टी के पोस्टर लगाने थे यह काम इन्हे करना था पर आपने तो इन्हें अंदर कर दिया आप वेसला कीजिए पोस्टर यह लगाएंगे कि आप क्योंकि अगर शाम को बत्ती जलने से पहले पोस्टर नहीं लगे तो अपनी प्यारी बीवी को एक सफेद साड़ी भी दिला दे उमद चलो तु मिल लोगों को लेकर जाओ चंद्रा तू यहीं पर रुकेगा अगर कोई कंप्लेंट करने आए तो समाल लेना आगे तू समझदार है पताया ना क्या करना है आएंदा कोई भी उस कंपाउंट के आसपास भी नहीं दिखना चाहिए वरना वर्दी के सारे स्टार निकाल के ओटरिक्षा चलवाऊंगा बेटा पिताजी के लिए पानी लेकरा स्टेशन तो जाकर आए है क्या खुद से पानी भी नहीं ले सकते किचन से ये भी एक पुलिस वाला है इसे खाकी पहनने का हाक ही नहीं है दूसरा कोई काम प्यों नहीं करता पुलिस के नाम पे धबबा है इतनी पुलिस होने के बावजुद भी अमर का दैशत खत में ही नहीं हो रहा है अरे ये तो स्टेशन जाकर मच्छर मारता है इसको फोकट का पगार जो मिलता है इसके होने से बहता रही है ये नाम हो जाके चुलूगर पानी में दूप आज़े रहता है परिवार की हर मदद के लिए हम लोग हमेशा तत पर रहेंगे और वैसक की मौत के बारे में सीबियाई चीप सेकेर्टी ने का है कि इस केस की सीबियाई दौरा गहरा ही से तेकिकात होनी चाहिए इस पुलिस वाले का इस तरह से खुदकुशी करने के पीछे उस पर क्या दबाव होगा इसके पीछे क्या राज है इस मौत को ऐसे मागुली इसके पीछे क्या वजया है यह जूट कर लोको के साफने ला नहीं होगा अगर पुलिस वादे की खुदकुशी के पीछे को इस तबाव है यह को इस तो पहले ही बता देते अरे उस होस्पिटल में कितने घीड थी पता है वहां के लोगों को कितनी घुट थी पता है वहां इसके लानी पड़ती है इसमें मैं क्या कर सकता हूँ ठीक है अमर हम चलते हैं इसे भी लेकर वहां जाना है ना उसके बाद ही हम कर पहुच सकते हैं अप्पू उस आदमी ने सुसाइट क्यों कर लिया अरे छोड़ो ना संगीता अपने को क्या मतलब आज़ा बेटा आज़ा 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 कौन बैठेगा गाड़ी में इलेक्शन में तुम्हें खड़ा करने वाले हैं वैसे तुम्हें एंपी बन जाओगे क्या अरे जरूर बनूंगा पहले जाकर अपनी डिग्री कंप्लीट कर लो ओ बड़े चले एंपी बनने अमर एंपी बनने के लिए अप्पु मुझसे ज्यादा काबिल है क्या तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो गणपती है और शिव भी है और एक तीसरा आदमी भी है उसकी भी हमें जरूरत पढ़ने वाली है तुम्हारी पैर में चोट लगी है तुम घर चले जाओ मैं काम निप्टा लूँगी इस बच्चे की देख भाल मैं नहीं करूंगा चुप चप काड़ी चलाओ बलो, कोन तुम्हारी अमर्णा कितनी देर हो गई तुम वहां से निकल चुके थे न अरे पूछिये मत अपो भाई आते से में रेलिवे स्टेशन पर एक आदमी को लिफ्ट दे दी उसी में लेठ हो गया लिफ्ट दी अरे लिफ्ट ही तुदी है देखो कैश लाते वक्त भिकार में दूसरे को लिफ्ट नहीं देनी चाहिए समझे अगर कुछ हो जाता तो आप तो जानते ही है उस सावधान एक्सप्रेस के टाइम के बारे में जानता हूं पर मैं नहीं जानता था ना कबसे वो स सेफ है आँ मैंने सोच आपको कैश दे दू कॉन था वो दिखने में कुछ खास नहीं था जहां तक मुझे याद है दस बारा साल पहले मैंने उसे कहीं देखा था उसके बाद का कुछ याद नहीं हां उसकी आँखें देखने पर लगता था कि मैं उसे पहचानता हूं पर कहां देखा था उसे इतना परेशान था फिर भी चार-पांच बच्चों की पढ़ाई की जिम्मेदारी अपने सर पर ले रखी थी वैसे उसे देखकर मुझे ऐसा लगता था कि कुछ सालों पहले वही मुझे मुंबई लेकर गया था वो आदमी बहुत इंटेलिजन्ट है भा इच्छा को मन में दबाकर सरकार के खिलाफ अपने आक्रोष को मन में रखकर एक सामान्य आदमी की तरह घूमने फिरने लगा ऐसा लोगों का कहना है भाई ऐसे पांच साल गुजर गये मेरे मन में एक आइडिया आया क्यों नो उस आदमी के आक्रोष को फिर से सरकार के खि आपू भाई एक पैग मिलेगा क्या एले थैंक्क्यू भाई कट ले निकाल अच्छा चलता हूं भाई ए बिजू मेरे लिए चाय ले क्या ना सुन रहे है मेरे पास नहीं है ठेरे पास नहीं है जल्दी कहा वर्रादरा इतना देर रहां तो भी चाय ले-ले इसके पास तो होगी क्या पोल रहे हो हम यह लो कभी नहीं सुधारनेј लगता है इससे कांद양ी को इच्छा नहीं है अरे वाइशाकन सर, एक बात बोलू, स्टेशन को साफ करना हो तो मेरे पास आदमी है अरे, अरे अब्दुल, चाय पिके दो जा, अब्दुल, बैरे, चाय अरे ज़रा जल्दी चलना ये तो मैंने मान लिया कि हम सब हार मान कर यहां खड़े हैं तुम भी मानती हो क्या हार मान कर पीछे नहीं मुड़ सकते यूनिफॉर्म पहन कर बैग लेकर घर से बाहर निकलेगा तो यही सोचूंगी न कि यहां आ रहा है मैंने कुछ गलत कहा क्या आज कलके लड़के तो अपनी मन मर्जी करते हैं हमारी कहा सुनते इसे पढ़ाने लिखाने में फूरी उम्र लगा दी कहा कहा मननत नहीं मांगी एक बार पलिनी मंदिर तक भी गई थी उसके बाद दिरुपती गई उसके बाद इसके एक दोस्त ने इसकी नोटंकी के बारे में मुझे बताया अगर ये ऐसे ही करता रहता तो ये नोकरी भी हाथ से जाती मैंने सही कहा ना ये बात सही है वही तो मेरा मतलब है वो बिना काम का ही गुमते रहता है अगर मेरा पोता यहां नहीं आया था तो मुझे ख़बर तो करनी चाहिए थी पर तुम लोग नहीं सुधरोगे, किसी को ना मेरे पोते की और ना मेरी पड़िया एक दाद ही होने केनाते और कर दी क्या सकती, उसे जितना हुआ सका मैंने उदिले किया आप गलत मत समझे, हम लोग पुलीस वाले तो जरूर हैं, और ये पुलीस टेशन भी है लेकिन हमारा काम पुलीस वालों की तरह नहीं है, यहां का माहूल ही ऐसा है अफसोर बांट बांट एांट應該 बांट साही झाल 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 काउन सा पुलिस टेशन लिखा है नंजाई कोटे ब्रांच चाहे कोई भी हो बस वो पुलिस टेशन है इतना ही काफी है झाल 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 यहां नंजाई कोटे में किसी का रोना धोना सुनने नहीं आया हूँ यहां पर मैं कुछी दिन के लिए रहूँगा लेकिन जब तक इस पुलिस टेशन में रहूँगा तब तक हम सब पुलिस के ड्यूटी निभाएंगे आया समझ में या वापस समझाओं चलो आप बताओ अपने बारे में सर मैं यहां का हेड कॉंस्टेबल अबदुल्ला हूँ मेरे एक बीवी है और एक बेटी है सर कुट्टम पिलाई एसाई हूँ इसी साल रिटार्मेंट है सर यह मेरा पोता है गोविन हर चीज में माहिर है यह बात और है कि जो भी करता है सब गड़बड हो जाता है सर मैं ट्राइवर हूँ बिजू पैतिस साल का हूँ फैमली के साथ रहता हूँ सर मैं राइटर सुन्दर हूँ पैतिस साल का हूँ मेरी एक बीवी और दो बच्चे है बिजू अपनी जीप की स्पीड कैसी है अभी सर जीब की जितनी स्पीड है उतनी स्पीड से चला कर अभी वापिस आता हूँ आप डिजल का खर्चा मैं दूंगा जहां बुलू हमा लेके चड़ोगे ठीक है सर चुप जाने दू कहीं ठूंड के रहेगा दुष्टों का जुंड है ये बच न सकेगा चन्यता प्रवासन पर विश्वास करने वाले देश के लोगों के लिए ये खुश खबरी है आप लोग अपनी दुकान बंद करने की बजाए चैन से सिंदगी बिता सकते हैं अब आपको किसी से डरने की सरूरत नहीं है अभिशिका मदा आ गया है अंत देखकर रोके से ना ये रुके का बेजो ये से जीप तयार है हाँ से आया आया रे संगली काली राट आया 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 रे बन के तेरा भिनार आया आया थुअसा उड़ा के क्योंके है का तुरा, है का तुरा, है का तुरा, है का तुरा पाग पाग ये भाग ले तु आज ले के प्रानी, ये ज़मी अपनी कहां क्यों रहे इतनी जल्दी थक्या तुम मैं सुबह चार बजे उठकर ऐसी रनिंग करता हूँ और कभी थकता है नहीं स्टैमिना चाहिए है सब लोग ध्यान से सुन लीजे अब आपको ड़ने की कोई जरुवत नहीं है आपको जो भी शिकायत हो लिखकर बॉक्स में डाल दीजे शिकायत करता का नाम और पता गुप्त रखा जाएगा पबलिक से हम सपोर्ट की अपील करते हैं एक बात और ध्यान रखिए आगे से अगर किसी ने आपको कोई धमकी दी तो सुन्दराम बस करो स्वयम्रिद्यू हां आथम के मरना है तुझको न कर चिंता किस दिशा में तुझाएगा वो दिशा खुद मुड के आएगा अब काल नाचे तेरे सर पे होके मां गंगली हर चौरा है ये बोलेंगे तुझसे महा प्रलैका हुआ है आगाद युद्ध हुआ शुरू पचना हमसे आज रुप जारे तू कहीं भूड के रहेगा दुष्टों का जुन्द है ये बच न सकेका सर मैंने उसको बहुत पीटा लेकिन वो मान नहीं रहा है थाट डिगरी दूँ क्या नए को टम मार दो उसे सा पैरुमन लाम की एक सड़क है ज्यादा तर तमिल के लोग वही पर रहते लेकिन अब अपु के शासन की वज़े से उन्हें प्रवासन करके जाना पड़ा है अब कोई भी तमिल यहां नहीं रहता है सर वापस आने वाले अमरनाथ के नाम से बहुत डरते हैं सर सच बोले तो यह बहुत बुरा है सर इस प्यारे से शेहर को पापियों ने एक जंगल बना करके रखा हुआ था जबसे तू यहां पर शिकारी बनके आया है यह लोग डर डर क्या भागने लगे हैं पर इतना कुछ होने के बाद भी मैं ही हूँ जो तुम्हारे साथ अब तक खड़ा हूँ अब तो नंजय कोटे के तुम्ही राजा हो तो प्रजा पर कुछ आहसान करो ना मालिक हो सके तो थोड़ी सी हमें भी पिला दो मालिक है इस गाओं में कोई मर्द नहीं है क्या राजिंद्र मर्द क्या और वो भी यहां पर हाथ थूआ मैं जरा नीचे दखो क्या रहा हूँ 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 यह प्रवाइब इस बंदे में बहुत गर्मी है मेरी बात तो बहुत हलके में ले रहा है अरे देख्या रहूँ हूँ है हॉस्पिटल लेकर जाओ सर आप क्या सोच रहे हैं एक गाओं था जहांके लोगों को वहां से निकाल दिया गया मेरे भी बचपन की ऐसी ही एक कहानी है उस कहानी को मैं याद करना भी पसंद नहीं करता और जो हम पसंद नहीं करते हैं उसे ही जो भी याद दिलाता है तो उस पर गुस्सा तो आए गई न इसलिए मैं ऐसी पेश आता हूँ आगे से ध्यान में रखना ऐसा होने न पए और नन्जईकोटे में हतियार का करोबार नहीं चलना चाहिए मेरे प्यारे सर नन्जईकोटे में मिठाई के दाम पर हतियार मिल जाते हैं अैसा मैं नहीं कहता लोग कहते हैं cohort सिरस उन्हें बेचता हूँ जिनने मैं अच्छी तरह से जानता हुँ और सर, आपको आपके पसंद की हर चीज मिल जाएगी. आपको ज़रा अपना मुव बंद कर. 9 mm Colt है, इटालियन मेड. लाइट वेट, मेटालिक फिनिश. और मैगजिन कपैसिटी के बारे में पूछ यहीं मत. इतनी कीमती है कि मार्केट में अवेलेबल नहीं है. निशाना कभी चुकता नहीं है, सर. अगर चाहिए तो गिफ्ट समझ के रख सकते हैं. मुझे खरीदने की कोशिश करोगे. तो यहीं बंदुख चलेगी. अप्पू, जब वो यहाँ आए था, तो उसके साथ कितने आदमी थे? बहिया, कैसा सवाल कर रहे हैं आप? अगर मैं चाहूँ, तो अभी पुलिस टेशन पहुँचकर उसे उल्टा लटका कर मार डालूँगा. और इसमें वक्त नहीं लगेगा. ये देखिए. इलेक्शन होने वाले हैं, इसी लिए छोड़ दिया उसे. तो फिर वहाँ जाकर बोलना चाहिए न, चार भाड़े के टट्टू अपने पास रखके, ये चोर पुलिस का खेल मेरे साथ नहीं खिलने का. वो अपना पाड़े किसी और के हाथ से धुलवाना चाहता है क्या? अरे वो दोनों भाई है, ऐसे ही मुझसे आकर मिले. देखो कुछ बातें छुपा कर रखने में ही भलाई है. यही अकलमंदी है. ओ, अकलमंदी की बात कर रहा है. अपने बदन पर ओड़ने के लिए एक छोटा सा कबड़ा नहीं था तुम लोगों के पास. इतनी जल्दी भूल गया क्या? विज्यानन्द, तुम्हें वहां से लेकर यहां तक पहुचाने के लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया? एमपी यादाष्ट कमजोर हो गई तुम्हाई. एतु. डॉक्टर, इसका बीपी बेकार में चेक कर रही हैं, जाकर बच्चे को दिखिए. तुम्हारे भाई के खिलाफ मैंने कभी कोई बात नहीं किया है. लेकिन अभी जो यहाँ पर बैठा है, वो मेरा बाप है. उससे इजज़त से बात किया करो. अरे, जस्ट मिस. जो हम आइस्क्रीम फैक्टरी में पावर सप्लाई देखे थे थे ना, वो एक गास सिलेंडर के पावर के बराबर है. एक बड़े बंगले को उड़ाने के लिए, एक गास सिलेंडर काफी है. आप क्या बोलते हो? सर, आपके कॉर्टरेस में गास सिलेंडर रहना, उसके उपर मैं एक एक स्पेरिमेंट करूँगा. अगले संड़े उससे निकाल कर रखिए देख लूँगा. सर, सुन्दर्म ने फोन किया था. वहां रास्ते में डिवाइपी पार्टी और एसीपी पार्टी के बीच में जगडा हो गया है. उसने हालात समालने की कोशिश की, पर उससे कुछ हुआ नहीं. वो पूछ रहे कि आप जाएंगी वहाँ. सर, मारने वाले डिवाइपी पार्टी के हैं. प्रवासन ने जन्हें पार्टी से निकाल दिया था, उनसे मिलने के लिए कर रात को आया था. लगता है, इनके दिमाग में कोई प्लान है. जब मैंने जाकर पकड़ने की कुशिश की, तो मेरी बात भी नहीं सुनी. प्यारे देशभक्त नागरिकों, जब एक बेगुना आदमी को दो गुंडे मिलकर मार रहे हो, तो गाँ वाले खड़े होकर तमाशा देखें, ये गलत है. एक सिम्मेदाब नागरिकों, कभी खड़े होकर तमाशा नहीं देखना चाहिए. आज जो किसी और के साथ हो रहा है, कल वो आपके साथ भी हो सकता है. तो क्या करेंगे? इदर पुलिस वालों की कोई जरूत नहीं है, बुला जिसको बुलाना है. अगर किसी भी वर्दी वाले ने याक कदम रखाना, तो उसके भी ऐसी यह आलत करूँगा, याद रखना. प्रिय नागरिकों, ये कोई मामूली हास्था नहीं है. अब आप लोगों के सामने असली तमाशा पेश किया जाएगा. गुंडा गर्दी का समय अब समाप्त हो चुका है. कैसे? ये आप आगे देखेंगे. उची आवाज में धंकिये देने की कोशिश मत करना. उची आवाज सुनना मुझे पसंद नहीं है. और रहे मुझे धंकिये देने की बात. तो तेरा बाप भी दुबरा जनम लेगा ना, तो अबे कुछ नहीं हो सकता. ये आवाज सुनना मुझे आवाज सुनना. इस पे उमर का नाम लिखा है. उमर को उठाओ. इस लेटर में लिखा है, रसाक को उठाएंगे. इसमें भी लिखा है, रसाक को उठाओ. वीजु को उठाने लिखा है. अब इसने क्या गुनाह कर दिया? उमर को उठाओ. लेखा है, उमर को उठाने की हम्मत है, क्या? उमर, बहुत बड़ा सिरदर्द है, सर अगर तुमारे अंदर हम्मत है, तो इन सब को छोड़ कर अमर नाथ को उठा के दिखाओ लेखने वाले का नाम जोर से पढ़ो एक लेटर पर भी किसी का नाम नहीं लिखा है, सर सर वो डॉक्टर सहीबा इंतजार कर रही हैं बच्चों को वैक्सिनेशन देने की बात कर रही थी आप जारा उनसे मिल लेंगे क्या ओ कि ओके अब सर में संगीता हूँ डॉक्टर संगीता हैदरबाद से हूँ अमरनात मेरे कजिन है वो यहां पर नहीं आपाय तो उन्होंने कहा कि मैं आकर आपसे बात कर लूँ मडम आप डरिया मत जो भी है सर देख लेंगे नंजन कोटे में आना ही आपकी गलती है सहूँ यह जो आप चोर और पुलीस का खेल खेल रहें न अगर यह चलता रहा तो आप कहीं के नहीं रहेंगे और आप के लिए अच्छा रहेगा अगर आप अमर के मामले में दखल अंदाजी ना करें इस बात को आप अपने दिमाग में बिठा लीजे यही कहने आई थी MP विजयानंद के एक लौती विटी थी विदेश से पड़ी है डॉक्टर है यह एक हैद्राबाद के लड़के से प्यार करती थी और वो दोनों बहुत क्लोज थी लेकिन एक दिन अचानक उसके प्रेमी का एक्सिडेंट हो गए और एक्सिडेंट के बाद वो कोमा में चला गए डॉक्टर ने कहा कि उसका बचना मुश्किल है तो अमरनाथ ने उसके प्रेमी को उसके ही सामने मार डाला और प्रेगनेंट हुई संगीता को यहां गाउ लेगरा एडवोकेट लक्षमन जो अध्यक्षपद निभा रहे थे उनके जगे आप किसी और को चुन्ना होगा अगर उस पद के लिए किसी और ने कोशिश की तो उसका भी मनुहर जैसा ही हाल होगा जब पार्टी के लोगों को पार्टी में विश्वास ही नहीं है तो इलेक्षन से पहले AICP को अलग करने में ही भलाई है तो फिर सब लोग सर्व सहमती से किसी एक व्यक्ति को अध्यक्षपत के लिए चुनो वही इलेक्षन लड़ेगा पार्टी के चार-पांच नाकामयाब मेंबर्स में मैं भी हूँ सिर्फ पांच साल पहले तक ही हमारे पास जन्ता के विश्वास और सपोर्ट की ताकत थी लेकिन अमारनाथ ने उन सब के बीच में डर पैदा कर दिया उस बदनाम DBI पार्टी को खरीद लिया सिर्फ इतना ही नहीं इंद्रा स्टेट के हजारों परिवारों का नाम ये कहकर काट दिया कि वे दूसरे राजचके हैं लेकिन जो लोग AICP पार्टी में शामिल थे उनको हडाने की इमत नहीं कर पाए और जब वो लोग गाह छोड़कर जा रहे थे तो उनसे हमदर्दी नहीं जताई अगर हम ऐसा करते तो लोगों की शक्ती से हमारी पार्टी मजबूत होती अब इलेक्शन तक इंतजार करना होगा मज़ा और कुछ नहीं कहना आप हमारे दर्शकों को क्या ये बता सकते हैं कि आखिर इस समस्या का आप लोगों की तरफ से कोई हल निकल भी सकता है या फिर नहीं इंद्रा स्टेट में कोई भी नहीं था अब वो ये पूरा स्टेट तो बेचने वाले हैं ये सब कॉर्परेशन में चलने वाली एक शाजिश है तमिल लोगों को वहां से हटा कर इन लोगों ने इस जगा को हड़ाप लिया है इस वक्त हमारे साथ नंजन कोटी के MP श्री विजयन अंदन जी जुड़े हुए है हेलो श्री विजयन अंदन जी आप सुन रहे हैं हाँ हाँ मैं सुन रहा हूँ आप सवाल पूछी एलेक्शन अब काफी नजदीक आ चुके हैं एक सीट के लिए कई सारे उम्मीदवार एक साथ खड़े हैं अब ऐसे वक्त पर तो क्या D.Y.S.C. दो भागों में बढ़ने वाला है अब कोटी की क्राइम रिपोर्ट इस वक्त मेरे ही हाथ में है आप कहें तो मैं न्यूस चैनल पर सुनाओं आपकी पार्टी के कई सारे लोग इन क्रिमिनल एक्टिविटीज में सगलग आप कहें तो मैं उनके नाम भी सुना सकता हूँ सुना दूं तो मैं क्या करूँ हर पार्टी के लोग अपने समर्थकों के साथ भाषन देरे अगर इन लोगों में मेरे दल को कमसोर करने के इतनी हिमत है अगर मीडिया की आड में कुर्सी पर बैठ कर अपनी मनमानी करोगे तो फिर हमें इसके बारे में सोचना पड़ेगा तो इसमें मैं क्या कर सकता हूं तुम ही बताओ जो बोनू करोगे करूँगा जरूर करूँगा कर दो कर दो करें कर दो कर दो कर दो कर दो उमर, तुम्हें समवार को पुलिस टेशन आना होगा, ऐसा ही नहीं बुलाया है तु पुराना अब्दुल नहीं लग रहा है तेरको ये ठुले लोग प्रमोशन तो नहीं दे रहे मजाग बंद करो उमर, तुम्हें समवार को पुलिस टेशन आना ही होगा यही तुम्हारे लिए बेतर होगा आउंगा ना वह इसे भी उस नए इंस्पेक्टर से अब तक मुलाकात नहीं होई आके मिलता हूँ अच्छा इसे घर में सब ठीक ठागया ना आप से कुछ कहना था मैं बचपन से इंजीनियर बना चाहता था लेकिन मेरे पापा ने मुझे अपनी तरह एक पुलिस वाला बना दिया यह उनका सपना था अरे यह क्या सिलिंडर है आग लग गई तो यह लेजी फिर भी मैंने ट्रेनिंग के साथ बीटे कम्पलीट किया इस बीच में उनका स्वर्गवास हो गया तब से में ड्यूडी जॉइंट करके अपनी दादी की सथ रहता हूँ यह जो स्मेले यह वाकई गयस का है या तुम्हारे पेट की गयस है सर सर यह रेगुलेटर काम तो कर रहा है ना आज कल खाना भीना ताइम भीना दो लेक रहा है बिजु जरा वो रेगुलेटर चेक करना ओके अरे सर हमारे पास त्रिफ दस सेकंड बचाए सर अब नौ सेकंड चाल लो फागो अरि को भाग रहो फागो चल्दे अरे रुखो में इले सर लेडीज होस्टल के बगल में घर किराय से देना है अहां सर आपको किराय के घर की तलाश थी ना लेडीज होस्टल के बगल में एक घर खाली है जो पिछली कुछ समझ हां सर में पोच गया हूँ जर आपके क्वाटर से धमाके के आवाज आई थी तुमसे कलाने के लिए का था ना वह क्या है न सर मुझे लोगों को इंतजार कराना बहुत पसंद है मुझे भी अगर हमारा साथ दोगे तो ही तुम चैन से चीज़ सकते हो आज तक मुझसे किसी ने ऐसे साथ देने की बात नहीं की चलो आओ आगे से मैं तुम्हें किसी नेता के साथ नहीं देखना चाहता और उसी तरह एक भी नेता तुम्हारे खातिर मुझे नहीं मिलना चाहिए दोनों में से चाहिए जो भी होगा उसका नुकसान तुम्हें ही स्याना पड़ेगा अरे उमार कोई अच्छा खर किराएपर हो तो पताना जड़ा देखना है गाड़े निकाल नमक वगेर ठीक है ना स्टेशन जाने की बात से ही गोविंद डर जाता था एक दिन मैंने पूछा कि गोविंद आज तुम पुलिस स्टेशन कैसे जा रहे हो पता है उसने क्या जवाब दिया कि सर वहाँ पर है वैसे सर आप यहाँ है तो क्या वो स्टेशन नहीं जाएगा रुक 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 सुबह नहाया था क्या पारवाती जी मैंने सुबह नहा लिया था सर मामला इतना मामूली नहीं है जिन जिन गुंडो को हमने बुलाया वो सब पुलिस स्टेशन में है और हम टाइम पे नहीं पहुचे तो गडबड हो सकती है इसलिए हमें जल्दी निकलना चाहिए जल्दी नहीं जल्दी नहीं है भाई वो देको आया कुटम भाई दो चाहे लाना सुंदर चाहे लेकर आओ आपको जाने में तकलीफ है क्या नहीं सर यहां का एक्शन मिसने करना चाहता वो सब मैं देख लूँगा यहां सब बाते ही तो होंगी तुम जाकर आओ ठीक है जाता हूं वहां पर जो आदमी खड़ा है ना जिसके बाल बहुत लंबे है वो लंबे बाल वाला उसका नाम रजाक है बैंगलूर का रहने वाला है हम जो भी कहेंगे वो करेगा दस सालों से इस आदमे के साथ कौन-कौन है पांत सालों से एक साल से जो पीछे छुप रहा है वो सारा सामने आओ तुम कितने सालों से इनके साथ रहते हो बारह साल होगे सर ये बात में इतनी देर से पूछ रहा था सार सौरी कॉटों भाई क्या बात है अब्बू तुमने उस पर ध्यान नहीं दिया था अब्बू के हाथ नहीं लगा इस वज़े से मैंने उसे पूछा नहीं तुमने ये उसे अपने साथ रखके बचाया था ना सच सच बोलो इतने आत्मी खड़े करना ये कोई अकलमंदी नहीं है बहुत गहराई से सोचना पड़ता है और वो गहराई तुम्हारे पास नहीं है उस दिन सिगनल पर मारे जाने वाले जैस का भाई कौन है मैं हूँ सेर और जो मार्केट में मरा था उसका बड़ा भाई कौन है मैं है लिस्ट और भी लंबी है तुम्हारे दोस्त को जिसने मारा है वो इस भीड में है और तुम्हारे दोस्तों ने मिलकर जिन लोगों को मारा है वो इस भीड में ये खून खरबा कभी खत्म नहीं होगा और इनके घर में जो बच्चे पैदा होते हैं वो भी इसी काम के लिए पैदा होते हैं तुम्हारे घर में कौन पैदा होता है कि यहां आज के बाद बच्चों को पोलियोडोस दिलाने के लिए भी कोई घर के बार कदम नहीं रखेगा अगर ये इस घोटाले में दुबारा दिखा तो उसकी बजाए तू पिट जाएगा अजय देख इतना काफी है या और करूँ एक काम कर तू या के कर ले आज कल तू जादा नखरा दिखा रहा है क्यों रहे एक काम की बात करूँ तो तुझे लगता है कि मैं नखरे दिखा रहा हूं एक पंखा थीक से सैट नहीं हो रहा है तू मुझे ज्यादा मत सिखा मुझे पता है मुझे क्या करना है तू तेरा देख मैं देख लूँगा लेकिन तू यही पर बैठा रहे क्या रहा है चरिकुट तू अपने आपको बहुत-बादा हूं समझता है अगर दोबारा मेरे बारे में कुछा तू मैं तेरा मुहत तोड़ दूदू दूँगा अच्या तोड तूड़ने 느ف librate फोट जाङा तो तो क्या हुआ है या क्य अगा तू तिर। hun १ह कर लेलिगा तेरी तो यह रॕ metro तो तेरे सारे काम हो जाएंगे, कोई टेंशन नहीं, ले, बेटा, अच्छे से पड़ाए करना है, पिता जी, हाँ, अब्दुल्ला सर आ गए, आओ सर, बैठो, मैं बस आपकी बेटी को जिन्दगी के बारे में बता रहा था, बहुत होशार है, आप बेठे ना सर, सच्छी में मान गया सर, इंस्पेक्टर बोले तो ऐसा ही होना चाहिए, उस वक में थोड़ा डर गया था, लेकिन आपकी टेंशन जाधा थी, वो आज नहीं तो कल चला जाएगा, लेकिन आप और मैं यहीं रहने वाले हैं ना, हाँ, खेर छोड़ो, अब्दुल्ला, मेरे खा आप मेरे मेरे आड़ा थे, परना टांग कट जाती है, अ, दिदी, इसकी क्या ज़रूरत थी, अचाहिए, बहुत अच्छी है, जैसे मैं यहां आया, वैसे ही, बीजु सर के घर, कुटुम सर के घर, और गोविन सर के घर में जाओंगा, और उन्हें भी समझाने की कोशिश क आगे तो आप लोग जाने, आप लोगों की किसमत, चलता हूं सर, चलो, गोविन सर, गोविन सर, गोविन सर, गोविन सर, बाई गंटी वाजाओ, अरे ये सीडियों से नीचे उत्रो हाँ, अब ऐसे मत घुरो, यहीं गोविन का कार नामा छिपा है जाकर गोविन से कहो, कि उमर भाई मिलने आए ओ, तो तुम ही उमर भाई आधी रात को अकेले घुम रहे हो, तुम्हारे घर वाले तुम्हें मना नहीं करते मेरा गोविन्द और उसके सर, तुम्हारे ही घर पर गए है, जाकर उन्हें वापस भेजो, जल्दी जाओ ए, गाड़ी निकल रहे है अब्दुल्ला, स्टॉप बहुत अच्छा है अब्दुल्ला, स्टॉप बंदुख चली तो, बंदुख चलेगी तो भी, अरे उमर, अरे, अरे, अरे या बैग, रजिया ज़रा उमर को चाई या कॉफी पीने के लिए लाकर देना, अल्ला, बातों बातों में मैं बूली गई कि तुम्हें चाई भी लानी है, अब भी लातीम, उमर, बैठो यार, रजिया मुझे पूझ रही थी, कि नंजाई गोटे का क्या हाल है, नंजाई गोटे मेरा दुड़ी है यार, रहने के लिए घर नहीं है, साथ देने और विवी बच्चे नहीं है, लेकिन तेरे बारे में सोच के अफसुस हो रहा है, कि तेरे साथी इस बात को जानकर बहार बताएंगे, तो तेरे दिल पे क्या गुज़रेगी? इसलिए बता रहा हूँ, आगे से कुछ पूछना है या सवाल करना है, तो मुझसे परसनली मिलकर करना हूँ, जिस घर में औरते रहती हों, वहां खुष कर टाइम पास करना यह अच्छी बात नहीं है, गंदी आदत ही है, आप जूस तो बहुत अच्छा बनाती है, चलता हूँ, तो फेर अब तुम्हे अकल आजाएगी, तुम्को देखा, तो ये ख्याल आया, झाल आजाएगी, तुम्हे अकल आजाएगी, क्या बात है, बच्चों ने गुंडा करती छोड़ दी क्या, गुंडा करती हम भूल गए हैं सर, आप तो हम लोग ठेले चलाते हैं, करनाटक के साथ और तिलंगाना स्टेट की पार्टी के साथ मिलकर, तिलंगाना गटबंदन करके सिलेक्शन में केंद्र इलेक्शन का सामना करेंगे, ऐसा लोगों का कहना है, ऐसा बाब जी के अध्यक्ष के लोगों का कहना भी है, तिलंगाना बाब जी अध्यक्ष को MP स्वामी और DOP पार्टी दल का MP विजयानन्द और उनके साथ डॉक्टर संगीता, DST दल के अध्यक्ष है, आपने लोगों को सीट मिलनी ता है, लाल जंडा जीता तो राजसभा, हारा जंडा जीता तो लोकसभा, तो ये मंत्री सभा क्या होता है, ये राजनीती का खेल है, हमारा अगला टार्गेट दिल्ली है, भाई, कुछ समझा, ठीक है, मैं बताता हूँ, कौन सा पुलिस वाला था वो, उसके पुलिस स्टेशन पहुँचने से पहले तक तुम लोग गिल्ली डंडा खेल रहे थे, उन लोगों से कैसे निपटना है, ये बात समझानी पड़ेगी क्या, बात वो नहीं है सर, वो पुलिस वाला बहुत गरम खुपड़ी का है, उमर, फिलाल मुझे छोटे लोगों के बारे में सुनने का टाइम नहीं है, वो जो कोई भी हो, इलेक्शन होने तक उन सब को अपने काबू में रखो, खा के जाना भूग लगी होगी, सर, मैं जाकर डॉक्टर से मिलकर आता हूँ, का बहुत खा काइम आता हूँ, सर, डॉक्टर के कहने के मुताबिक अबदुल्ला का दायना पैर ओपरेट करना पड़ेगा सुन्दर का सर, वो अभी गॉड में है सुन्दर को गाल भाल वो उमर था सर रास्ते में लोटते समय ये सब हुआ असल में वो आपको ढून रहा था अचानक पीछे से हमला कर दिया अचानक पीछे सर, लगता है वो हत्यार लेकर चले गए कुछ भी ले जाने दो, अपने पस तो समय है न? ज्यादा आदमी नहीं मिले किया यहाँ क्यों आया है? पीट में चमका गए थी डॉक्टर ने कहाई कि अच्छे से मालिश होगी, तो यह ठीक होगा देख इस नंजय कोटे में जो भी आया है कभी कामियाब नहीं हुआ अगर हुआ भी तो यहाँ से बाहर नहीं जा सका अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि मैंने कामियाब भी हासिल की है तो इसका मतलब वो पुराना नंजय कोटे नहीं रहा अगर तुम्हें देख जाना नहीं होगा यहाँ बाह वो इसका प्रछू के मैंने कामियाब भी देख जो फटेख़ीं उमार! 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 उस दिन पुलिस्टेशन में जो तुने किया उस बात को मैं भूला तक नहीं था और उस पर तु मेरे घर में गुसाया। तुझे पता नहीं तुन्हे किस से पंगा लिया है। एवेंकाट! खतम कर देजे। उस पी कि उसे लिए से खता लाओ। उस तुनना में एाँ। टुझे एवेंचस पंगाँ। हुआ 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 है के पूजँ तो लुआ यह पाला ओटो और और काट ड़ो अगाओ म है प्राना आठकली युखत आम इस्पराम अर्ण हानिक रखतु नपार, जुब एंदे हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु जह जिल से इह वह अह अर जुए कर लुए Gateway से अडोडू टुए那么 हुए पर सकुषow अराँ झिल से लो में हुए कर तो बिजू सर सामान लेके आ गया तो अब क्या करे अमार का दाया पहर निकाल दो और अबदुल्ला जब अपनी आख खोले तो दुनिया ना देखे सर सर सर, हमें इसका किराया तो देना ही पड़ेगा, और सबूत मिटाने के लिए इसे किसी तालाव या नदी में फेकना होगा, तो फिर उसका दूसरा पेर भी काट दू क्या? नंजय गोटे से कई लोगों को मार कर भगा दिया गया, उनके वापस आने से भी नहीं बनेगा ये नंजय गोटे, अमानाथ और अब्बू सब को जोपड़ पट्टी में भेज देंगे अपोजिशन पार्टी के हो, इसलिए उन पर रैम दिखा रहे हो गया, उन बातों की मदद लेकर अगर किसी तरह की गंदी पॉलिटिक्स करने की कोशिश करोगे तो मैं उनका साथ नहीं दूँगा और तुम जिन लोगों की बात कर रहे हो, वो सारे हाथ पर हाथ धरी खड़े थे जब उन लोगों को भगाया गया था मेरी भावनाओं को उक्साओगे तो पहले उनको मारूंगा सर, ये पार्टी की बात नहीं है, मैं पार्टी से अलग हो चुका हूँ वैसे भी नंजे कोटे में रहने वाले सही हैं क्या, वो भी तो गलत है सर मेरे साथ आम लोग खड़े हुए, पार्टी की लोग नहीं, सबकी ख्वायशे की जो गए हैं, उन्हें वापस आना चाहिए उन्हें के कहने पर मैं ये काम कर रहा हूँ, और इसमें मुझे आपकी मदद चाहिए, आपका वक्त बरबाद नहीं करना चाहता, मुझे लगा था कि आप हमारा साथ देंगे, एक बार चलकर वो जोपड़ पट्टी देखिए आपने जो भी कहा मैंने सुना, अब मैं जो कहूंगा वो सुनिये नंजय कोटे में अभी भी सबका घर है, तुम्हारा जो भी नुक्सान हुआ है, संपत्ती, सामान और धर्ती उन सब के निशान वहाँ पर मौजूद है तुम्हारी पहचान नहीं खोनी चाहिए, तुम लोगों की कॉलोनी और इंद्रा स्टेट अभी भी नंजय कोटे में ही है अगर तुम हिम्मत करके फिर से वही सिंदगी जीना चाहो, तो तुम्हें कोई ताकत नहीं रोग सकती तुम सब को ये हख है, कि तुम भी सोमू की तरह जी हो, हमारी एकता नंजय कोटे में वापसी तक ही नहीं रहेगी उम्मीद करता हूँ कि आगे भी बनी रहेगी, जो लोग पार्टी छोड़कर आए हैं, वो भी नंजय कोटे के ही लोग है अजय, बाबू, प्रसन्ना, दीपू, वहिदा टीचर और इनुमेड़ आज तक किसी भी अकबार और टीवी के लोग आकर हमसे नहीं मिले हैं, अमरनाथ की डर की वज़ा से ऐसे में जब लोग वहाँ जाएंगे तो अमरनाथ ये देखकर चुप रहेगा क्या नंजे कोटे में वापिस आने का दिल तो करता है, लेकिन हम लोग जैसे सोचने में वैसे होने वाला नहीं है यहाँ, जितने भी लोग है, उनको डर अमरनाथ से ही है, वो बहुत खतरनाख है तुम्हारे अंदर जिस चीज का डर बैठा हुआ है, पहले उस डर को निकालना होगा और उसे बहर निकालने के लिए आपको वहाँ अंदर जाना ही होगा अपु भाई, इससे ज़्यादा परदाश्ट नहीं होगा अपु भाई उस पुलिस वाले ने मेरा पीछा किया और राष्टे में ही मुझे गारी से उतार दिया बीच राष्टे पर मुझे बहुत मारा और उस हैसाई ने मुझसे पैसे भी ले लिये मैं अकेला आदमी क्या कर सकता था अपु भाई ये जो सूरज है ना, ये तमीलियन लोगों से मिल गया है खबर मिलते ही उस पर शक होने लगा था अब वो कैश नहीं मिलने वाला, ज्यादा सोचो मत मैं उसे दिन उससे डिल करने वाला था लेकिन आपने मुझे रोक दिया आपकी वज़े से मैं रोक गया वरना उस दिन उसके हाथ पैर तोड़ देता हमारे आदमी लोगों की सोच बदल के रख देंगे और इसलिए मैं बोलता हूँ क्या बोलता हूँ? ये कैश हैंडल करने का काम मैं नहीं करने वाला ये मेरे बस की बात नहीं है नहीं तो ऐसा ही बिचारा मारा जाएगा बहुत हिम्मत वाला आदमी है वो वो हिम्मत वाला है इसलिए मुझे पुलिस टेशन बुला पाया यहां बड़ी बड़ी बाते कर रहा है वहाँ पुलिस स्टेशन में क्या सामसूंग गया था तुझे भौकने वाला कुटा कभी कोड़ता नहीं है जितना भी रकम गया है वो इस पूरे गाहँ वालों को खरीदने के लिए काफी था जानते हो इस इलाके में जो भी रहता है वो डीवाई पार्टी के प्रती जो इज़त है उसकी वज़ा से नहीं बलकि एक डर की वज़ा से है और उस डर का नाम है वान एन ओल्ली अमरनाथ गणपती बप्पा एमपी बनने का चांस था वो भी निकल गया अब तो नंजय कोटे की कुछ जगा को बेच कर मैं हैद्राबाद जाकर अपनी जिंदगी को समार लोगी इस पर भरोसा करने से कुछ नहीं होने वाला अब क्या हो गया? इतना कुछ तुमें दिया वो काफी नहीं है? औरत पर गुस्सा करो तो शाप लगता है ये बात कभी नहीं सुनी क्या नहीं कैसे सुनी होगी? ये सब अनुभाव से पता चलता है तुम यही गाड़ी में आराम करो मैं एक काम निप्टा कर आता हूँ ये तो लड़ाई की शुरुआश है शुरुआश है अमर्नाथ कान कोड़कर सुन लो अमीरे तुम्हें इतनी शुर्दी है ये सब एक चाल है अमर्नाथ ये सारी चाल है उम्हादे गाओवालों को हटाने का काम रोको ये चंग से पहले का शोला है तुम हमें रबा़ कर नहीं रख सकते वा क्या बात है आज तुमने मेरे इतनी तारीफ की है जितनी मैंने कभी नहीं सुनी तुम्हारे बोलने के पीछे किस की ताकत है मुझे यही जानना था अब तो ये वक्त ही बताएगा कि किस की ताकत में दम है प्रवचन चालो रखो अब बात करें क्या वो खर्चे के लिए पैसा देंगे हमी बाई से जितना पैसा मांगेंगे उतना देंगे कन्फाम है सच्मी अरे बोला ना सव टक का कॉलेज के फंक्शन में कितना पैसा खर्च होगा हम भी जानते हैं वो जितना मांग रहे हैं उससे आधा देखार वो जगा अपने नाम कर लेंगे अच्छा वो रजाक कहा मेलेगा बैंगलूर में बात क्या है नहीं कुछ नहीं रिजल्ट का कोई टेंचन मतलो मा सब सही होगा बूल रहो ना तो गाड़ी में जा मैं आता हूं चलो बैट अंटर बैट भाई मैं आगगे बैट हूंगा है यह लो सर अ हम कुटन है आप को हमरा इस तरह से यहां बुलाना जबरदस्ती तो नहीं लगी ना नहीं तो आप मुझे यह बताओ के इस वक्क पुलिस टेशन में कौन रहता है वैसे ये सारा प्लान बनाने से पहले मैंने किस से बात किय थी, आप से ये की थी न, तो मुझे बताओ, कि पुलिस टेशन में मेरे अलब आप अकेले बैठेंगे क्या, चलो जवाब दो जल्दी, वो तो ठीक है लेकिन, मुझे लगता है कुछ खत्रा है, नमस्ते सर, सही कह, स तोनों बातों को समझता हूँ, बोलो, आपको कैसे पता, तुमारा चेहरा सब बता रहा है, सर वो अमरनाथ ने नहीं, अप्पु ने मारा है, सर वो डीवाईपी का अध्यक्षय है इसलिए, वैसे, क्या आप पूरी बात जानते हैं सर, अरे मैं उस्ती की बारे में सोच रह था, मारना पड़ेगा, जैसे ही आपने बात का पता लगा लिया, वहां से हट गए, चाहे कुछ भी हो, डर तो डर ही होता है, किसका डर है, आप मजाग कर रहे हैं क्या, जो लोग आप लोगों को मारने के लिए आये थे, आप लोग उनका मुकाबला नहीं कर पाए, करती चाहता है, तो सारी बाते सच सच बता दे, अमना नाच सर के कहने पर पुली स्टेशन में गुंडे लोग आपको खतम करने के लिए पेट्रोल बं ले कर गये हुए हैं, यह क्या सर, जलिए सर, पुली स्टेशन चलते हैं, नहीं जाना है, शराब पिने के बाहने आया आपका मजाग उड़ाने नहीं, आप लोगों को सचाई बता कर कोई फायदा नहीं है, कुटान, सर मुझे मत रोकिये, मैं पुली स्टेशन जा रहा हूं, इस उमर में स्टेशन पे सोना ठीक रहे हैं, कंट्रोल, तुम अपनी दादी के गोद में सो जाओ, मुझे बहुत का करना है, चल बाजवाट, अखरी प्लान क्या है, सर, बिजू, अपना हनुमान का रूप दिखाओ, अबे, पागल हो क्या क्या, अपने को पुली स्टेशन उड़ाने का है, इस गाड़ी को नहीं, हलू, हाँ, मा, हाँ, हम लोग ग्रूप स्टेडी कर रहे है, ग्रूप स्टेडी, ओके, एक कट करना, कट करना, कब से बज़ रहे है, सुनो भाई, यहाँ पर कुत्ते हैं क्या, क्या मैं यह ले ही सकता हूँ, संत्रा किस बहुत दे रहो, यहाँ क्या कर रहे है, यहाँ क्या कर रहे है, यहाँ क्या नाम है तेरा, रोजी का कपड़ा खीच कर उसके बाल पकड़ कर उसको रोलाने के लिए, मैं यहाँ नहीं आया हूँ, अगर मैंने यहाँ पर अपना बरताव दिखाया, तो उसका असर तुम पर पड़ेगा, अरे यार, तुझ भी कर, गाड़ी भगा, उस आगे वाली गाड़ी को रोख, और भाई, मेरे घर से भी कॉल आ रहा है, अरे भगाना गाड़ी, बटा कहा हो तुम, आखिर तुमने यह क्या कर दिया, हेलो, हाँ, बेटा क्या प्राबलम है, अरे यार, पेटा जी, लोके, अरे, दस आत्मी को साथ लेकर, पूरे गाउं में, फ्लेक्स लगाने के लिए कहा था कि नहीं, ऑफिस के बाहर, सिगनल के कोने कोने पर, अपने दल की जो पोस्ट है, जहां कई भी उसे वहां रखो, और सोमू, उस दिवार पे अपना फ्लेक्स क्यों नहीं लगा अभी तक, लगा दूँगा, कब लगाएगा, मरने के बाद, जो भी बाते हो रही हैं, उन बातों को सुनने के बादी, मैं सीधा यहां आया, हर जगह के बिखरे हुए लोग, एक साथ खड़े हैं, उन लोगों को यहां आने की क्या ज़रूद थी, उस सिंद्रा स्टेट के मामले में कोई भी बात आगे नहीं बढ़ी, बहुत बड़े इंजीनियर से मजता है, वो कब किस वक्त आएगा पता नहीं, एक बात तो तो तय है, तमीलियन लोगों का यहां आने का एक मकसद है, वो इलेक्शन का दील मैं कर लूँगा, लेकिन अगर मेरी नजर से दो-चार लोग बच जाएंगे, तो आप लोग शामिल हो जाएगा, क्योंकि कभी भी उन लोगों के पास आप लोगों को जाने का मौका, कल कुछ लोग मरने के लिए आ रहे हैं, सब तैयार हो जाओ, मुझे ना सुनना पसंद नहीं, सर, चलिये, कर दो जब दो जैद जन से परमेस्टर प्रेंच वित्राइब अविटर्वान सर जिस ऑफिसर ने स्यूसाइट किया था उसके भीवी और बच्ची कि अच्ची फ्रस्थktion कि जगा संत्थ हmother लोक्तिया कि अच्तिया भीवी आपके लोक्तिया लोक्ऴान कोई अच्ची अग्र में बच्तिया पन्रस्थ्प्स्राका nota ट्याट कि अथौस पासर कि अच्ची कि अधोनने पन्ट बर surely। इप धुड़ों, इप वाहते ह्टी गपता है. इप लेख इप अबों! प्याद, बुड़ों! प्याद! कि मिल था प्रॉ भायों कि जा करती है से कि ऑ All कि मिला फटीज कि ऑ All थ conventional जो जूईり पिर वर कि ऑ怎麼 कि जूई आपकी ऑलは जूई कि ऑ ग smartest जूई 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 ए पा इया झ हम craft जूई प्बाइने एल कि ओुंगा लोल कर दो भुडर ओव मि हो एक जुडर है नहींदाई कर शुड़ रप में कर दो कर दो कार्णा वपन कि अ अ अ कार्णा प्लोबका से अ झार्णा अ कार्णा बटे इसे हुथ वगल झाए साइब, मुथट कुNão है कि जरनााम की जरना स्पत्राओい पाल thinking Χे एया! कुष! कुषर! झाल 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 पी फिर से सत्ता में आई तो मारनाथ का त्याचार बढ़ जाएगा नहीं पीड़ी भी साथ देगी सब कुछ बदल जाएगा अबदल दस-बिस साल पहले एक लड़के ने ये सोचा भी नहीं होगा कि उसके जिन्देगी असी नरख बन जाएगी दो पार्टी के लोगों ने मिलकर हमारे पूरे गाउं में डाका डालकर सब कुछ ले लिया उस हाथसे के बाद सब लोग डर गए थे और एक वक्त ऐसा आया था कि वो खून खराबा करने वालों का सरवनाश करने के लिए उस लड़के ने अपने आपको तयार किया बारा साल के लड़के ने दिल में ठान लिया उसको कानुन के बारे में कुछ पता नहीं था कानुन के खिलाफ लड़ने की उसने ठान लिती लेकिन कानुन ने उसको सजा दे कर आपनाने की कोशिश भी किए थी लेकिन वक्त गुज़र रहा था और उसके सीने की आग बुच नहीं रही थी वो अब भी उसी आग में चल रहा है भाई खब भी हुदए कि अब भी हुदए याई सिर्फ इा बुज़र सिर्फ इा जिनको आपने मार कर भगाया था, उनका अगले हपते वापस लोटने का प्लान है, उनके स्वागत के लिए हम गाउवाले खटे हुए हैं, जोपड़ पट्टी में वो लोग नर्व की सिंदगी जी रहे हैं, जब वो लोट कर आएं, तो उन्हें नंजय कोटे में चैन से जीन क्योंकि उनके साथ पूरा देश है, और देश के हर नागरेक को देश में कहीं भी जाका रहने का पूरा हक है, जब भी ओपोजिशन पार्टी वाले आकर मुझसे रिक्वेस्ट कर दें, तो मुझे बहुत मसा आता है, लेकिन तुम्हारे रिक्वेस्ट में मजा निया है, न करता है, तो मैं उसे बख्षता नहीं, इसलिए उस ओफिसर को कहो कि मेरे घुटनों पर गिर कर रिक्वेस्ट करें, तब मैं कुछ सोचूँगा, अपू, इसके बारे में आपका क्या विचार है, जो मरने जा रहा हो, उसके खिलाफ कोई आफ़त की बात कहे, तो उसे जान से मार देने के बराबर है, इसके वाल इसके प्रयमा से जान से वाले में के इस खिलितो आज का दिन गरीबों का खून चूसने वाले जानवरों को मारने का दिन है यह द्यास का एक बहुत बड़ा दिन है आप लोगों ने जो सफर शुरू किया था उसकी मंजिल करीब आ गई है आप लोग अगर सौ साल बाद भी लोटकर नंजया कोटे में आएंगे तब भी आपक अज आप जो एक कदम आगे बढ़ाएंगे तो वो आपकी कई पीडियों तक कामाएगा इस एक छोटे से कदम में आपकी कई पीडियों की भलाई चुपी होई है अध्याचार के खिलाफ हंकार के खिलाफ दबाव बनाने वालों के खिलाफ ये जंग जो आज शुरू हो रह उसे इतिहास में दर्च किया जाएगा जिन्दा है इतना काफी है और ज्यादा की उमीद मत रखना कर ब सकतत्स कर दो किया है है मत अब जसे यालम को कि घुग के इतनी जींदा कॉलर माईएग cricket फसमी की रख और चाहिँ है याएगी है भुट कर फस्दुन क recuperєख इतनी जासो को रहाया है अमें जिसका इंतजार था वो दिन कल है हम जब आगे बढ़कर एंकार से भरे हुए अत्याचारियों का सामना करते हैं तो आंस वो के लिए कोई जगह नहीं होती हम अगर डटे रहे तो चाहे कानून ही क्यों न बदलना पड़े हमें नंजे कोटे में जगह मिलेगी कल सुबह होने से पहले हमें ओ नहिंकारियों को दबाव बनाने वाले अत्याचारियों को उखार ठेकना है ये तो लड़ाई की शुरुआच है हम पर दबाव बनाने की कोशिश मत करना है हमें तुम्हें तुम्हें उचाई पर परुचाया है हमें दबा कर रखने की कोशिश मत करना है आपकू की जगह पर आपकी पार्टी में डॉक्टर संगीत आ रही है क्या? प्रेस कॉन्फरेंस बॉला है तब बता देगे जासा कि आप लोग देख सकते हैं तैश्यत आपकुछ साथ ही फैल पीजा रही है और उपने के फुलिस क्या कर रही है यह हमें देखना होगा सुनो प्रेस कॉन्फरेंस बुला है तयार हो जाओ यह तमिलियन लोग यहां लौट कर वापस नहीं आने चाहिए बी एश जेडी का विश्वास दिराना होगा समझे कि नहीं? हमें दूर से देखते ही छिप जाने वाले और पास आकर सलह देने वाले हमेशा वफादार रहें तो मुझे अच्छा लगता है कि अच्छा लगता है कि कि नहीं थी ब्रत ञे चाहिए आप जभ जभ एंप गे गजिक वेखे! ये ये दो जी दो एवे जो अजिक पुविक ये ये दे दो घए driving D. ये ये दो उन्बिक ये ये दो there दो एवे prin चैने, चैने, बॉज़े, जुखे.. सर बार्डी को अभी अभी पैक किया है वो लेकर आ रहे है झाले केमेड़ रहें पैसे कित कित कि की मैं बीजू ऐसा ही सर ने आप से कुछ बात करने के लिए भीजा है डॉक्टर आप एंपी बनने का सपना लेकर इस नंजई कोटे में मत रहो आप ऐसे खड़े रहेंगे तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा सर के बारे में तो तुम जानती हो इसलिए प्यार से समझा रहा हूँ चोप चाप याँ से चली जाओ डॉक्टर बाकी तो इस नंजई कोटे को छोड़कर तिलंगाना कैसे जाना है पता ही होगा याद रखना हर पल तुमारे उपर हमारी नजर है इस बात को याद रखना चलता हूँ बेटी अमरनाथ के दबाव के वज़े से मैंने अप्पू को समर्थन दिया मुझे इसमें ज्यादा दिल्चस्पी नहीं थी वैसे जब प्रेस कॉन्फरेंस होगी तो अप्पू के मामले में दुख जताते हुए थोड़ा आजो बाहा लेंगे और क्या डीवाई एसपी पार्टी का नए अभ्यार्थी कौन होगा बताएंगे हमें बताओ उन्य डीवाई पी पार्टी की नई अध्यक्ष मैं नहीं हूँ मैं तो अपना खुद का कारूबार सम्हालने जा रही हूं थैंक्यू चाची डरो मत मैं हूँ ए सेंदिल दादी को बोलना असने के लिए बोलना ये पुलिस वालों ने कुछ दंग किया गया मुझे बताओ ना मैं इनको देख लूंगा चाची डरो मत मैं हूँ हम में से कोई भी पाटी छोड़कर नहीं जाएगा हम सब लोग पूरी तरह से एक जुठ हैं उन्होंने जो काम अधूरा चोड़ाया उसे हमें पूरा करना है इसके लिए वक्त बरबाद नहीं करना चाहिए दादाजी हम लोग निकले क्या यहाँ वहाँ जो भी लोग है वो हमें जीने नहीं देंगे यह देखकर हम गाउं से दूर जाकर बस गये लेकिन अब जब हम वापस अपने घर लोट कर जाना चाहते हैं तो हमारी कोई सुनवाई नहीं है तुम लोगों को कंदूर करनी की उन लोगों की साधिश है ऐसा नहीं होना चाहिए अब वो इस्तिती पूरी तरह बदलने वाली है अमरनाच चाहे जितनी कोशिच कर ले आप लोग इस गाउं में लोट कर आएंगे ही तुम लोगों ने चाचा आप रुकिये मैं बात करता हूं सार हमारी ओफिस में मीटिंग चल रही है इन लोगों के बारे में आप फिकर मत करो आप अपनी ड्यूटी ठीक से कीजिए तो अमरनाच के डर से तुम लोग यहाँ पर पहुच गए हो यहीं करोगे कब तक भगते रहोगे आप लोग देश में कहीं पर भी रहो लेकिन इसके जैसे नेता लोग आप लोगों के इर्दगिर घूनते ही रहेंगे तब क्या करोगे आप लोग धर्ती चीर कर उसके अनिता यह अकिलापन और इतना भयानक दर्द तुम से भी ज्यादा हम लोगों ने महसूस किया है और उसे मैं अच्छे से जानता हूँ तुम लोगों को किसे भी हाल में नंज़ाई कोटे जाना ही होगा और कोई दूसरा रास्ता नहीं है हमें रास्ता दिखाने वाला इस दुनिया से जा चुका है अब तुम हमें नंज़ाई कोटे जाकर फिर से जिन्दगी सवारने के लिए के लिए कह रहे हो मैं जानती हूँ तुम हमारी भलाई चाहते हो इतने साल हो गए है लेकिन आज भी हम अमरनात के डर के साय में जी रहे है नंज़ाई कोटे अब भी अमरनात के काबू में है जिसने हमारी भलाई का सपना देखा वो आज इस दुनिया में नहीं आपके लिए मामूली बात होगी पर हमारे लिए नहीं वो चाहता है ना कि मैं उसके पैर पकड़ के गड़गड़ा हूँ ठीक है मैं चाहता हूँ बात है भ स्टाहीन प्रृशित फिर हमारे Human बदे को फिर्पड को इसले इसले उडेघ जाए इसले अवाइक इसले आज इसले इसले जो प्रमराइ्टा के भागे लिए लिए तरुट पूर आहर पोर्याँ करिछ मागेशने कर लिए लिए रगा किसो लिए लिए भागे धिकूले लिए, ड़ती है जा जागे जातावर प्रेफिक लिए। हमारा क aha कर दो हमारा कर दो रaşो झाल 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 वफ एह जआसा अजत एढ मेरा और नंजय कोटे का बस एक ही स्वभाव है जो इस धर्ती पर गिरते ही विशाल पेड बन जाता है तुम बस एक बौधे हो और मैं एक विशाल पेड हूँ ना ही नंजय कोटे बदला और ना ही मैं हुई तुम बस एक है हुई तुम में हुई तुम पांपूँ आद से लिए हुई तुम मुद एक है जटे टेज़ आँ लाँ एक जड़ा ले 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 लेर करन को ररे ले लेड़ लेक सम्हें है ठाँ हम जो हम जग Sand कर डियसे ताँ तौह अ कर संव कर संव पार ते जौार रे ताँ ऑज यह नंचन कोटे हमेशा मेरा रहेगा लोगों की कमजोरी इसी में है कि उड़ते ही गिर जाते है जब अमेर को गुस्सा आता है तो तो जैसे अमेर मिट जाते हैं असपिछ कि अढ़एभ़ कर खंग एकि उक्राए़ कर दो समय झाल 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 जोपडबटी से जोभी लोग यहां आएंगे उनके आने तक यह यही पड़ा रहे हैं अबदोल उमर की तरह जिसने पाला था उसकी भी ऐसी कहानी बन गई है झाल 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 हुआ हुआ भुआ होता है फ़री कि उता हुआ हुआ इनकी जिन्दगी में भी अब रोश्णी उगने लगी है अपनी पुरानी तकलीफों को भूलकर लोग अब वापस अपने गाउं लोटने लगे है नंजे कोटे का वो दर्दनाक इतिहास आज सिर्फ एक कहानी बनकर रह गया है नंजे कोटे में जो अत्याचार हो रहा था उसे रोकने के लिए जिस एक नायक के आने की उमीद थी वो नायक आया भी था और शायद वो लोटकर वापस फिर आएगा नई सोच, नई शुरुवात, नई योजना उस शक्स के आने का हिंदार कर रही है प्रुष्ट प्रुष्ट अजबगाएबाएबाबाएश भाल दूभण प्रुष्ट है यहां आने के लिए तुमने किसी की पर्मिशन ली थी क्या हर महीरे यहां आकर उधम मचा देते हो यह दोड़ना पुरी मेरा इलाका है यहां से कोई भी बचकर जा नहीं सकता उपर वाला भी मुझसे बचकर नहीं जा सकता यहां किसे क्या करना है और कैसे जिना है उसका फैसला मैं करता हूँ मुझे मिटाने वाला कोई पैदा नहीं हुआ अब कोई मुझसे माफी मांगे काट दूँ क्या कोई परिशानी है क्या क्या कुल अ क्या आए क्या झाल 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 झाल